लोगों ने कहा कि आटो मोबील की दुनिया में फोड और सेवर लेक जैसी बड़ी कमपनिया हैं तो इन्होंने इलेक्ट्रोनिक टार की दुनिया में कदम रॉकट टेसला बना डाली लोगोंने कहा कि रॉकेट सिर्फ सरकारी कमपनी ही बना सकती है यह वाक्य महात्मा गांधी ने बहुत सालों पहले कहे थे इन वाक्यों को अगर किसी ने सच साबित किया है तो वह हैं Elon Musk फिलहाल Elon Musk अमेरिकी मूल के इंबेस्टर, बीजनेस्मेन और इंजिनियर है जो आज अपनी forward thinking के कारण दुनिया में अपना एक अलग मुकाम बना चुके हैं Elon Musk की सोच हर आदमी के समस्या को दूर करने पर केंदरीत रही है इनकी इसी सोच की वज़ा से यह दुनिया में जिनियर्स अंत्रिपनेयर के रूप में जाने जाते हैं Elon Musk जिनके लिए कुछ भी असंभव नहीं है मनावता वो प्रिथिवी के लिए जीने वाले Elon Musk के कामों के फेरिश बहुत लंबी है यह आज दुनिया के सबसे रिचेस करसन है इनकी मत वकांची योजना 2030 तक मौंगल पर बस्ती बसाने की हैं इनके सोचने का तरीका दुनिया के अनने लोगों की अपेक्छा भीन है जो इने एक्स्ट्रा ओडिनरी क्वालिटी का धानी बनाती है Elon Musk का बच्पन में बहुत मजा कुड़ाया जाता था इनको स्कूल में भुली किया जाता था या अपने कलास्मेट से पीटे जाते थे उस वक्त इनका कोई दोस नहीं हुआ करता था लेकिन इनका साहरा बहुत अच्छा था इनको केवल बुक बढ़ने का जुनुन था जब भी या परेशान होते तो केवल बुक बढ़ा करते थे अकेला पन का एक मात्र साहरा किताब ही थी इनके छोटे भाई किमबल मस्क जिनके साथ इनका काफी दोस्ताना संबन्थ था और स्कुल के दिनों में एलाउन को बहुत परेशान किया जाता था एक बार लड़कों के कुछ गुरूप ने इने सेणियों से नीचे गिरा दिया फिर इने तब तक मारा जब तक या बेहोस नहीं हो गया इस वज़ा से इने कई दिनों तक हस्पीटल में भरती रहना पड़ा एलाउन को बच्पन में चाहे जितनी सारी परेशानियों का सामना करना पड़ा लेकिन इनों ने मनावता के हित में काफी सरहा नहीं काम किया यह बच्पन में ही आईसेक और सीमो की किताबे पड़ा करते थे इसी वज़ा से इन्हें टेकनलोजी के परतियदिक लगाओ पैदा हो गया हमने एलाउन मॉस्क के सकसे जर्नी को जानने के लिए इस वीडियो को नाइन चेप्टर में डिवाइट किया है बारव वर्स की उमर में एलाउन टेकनलोजी में इंट्रस्ट लेने लगे इन्होंने इसी उमर में अपने एक वीडियो गेम बनाया इसके साथ इसका पूरा बेसिक कोडिंग सिखना शुरू कर दिया फिर बलास्टर नाम का एक वीडियो गेम बनाया इस गेम को बाद में इन्होंने 500 डॉलर में बेच दिया एलोन खुद से ही अमें से एक्सपटीज होते रहे हैं हार चीज को इन्होंने बुक को पड़ कर सीखा इन्हें स्पेस प्रेवल की बहुत जागा नौलेज नहीं थी बस इन्होंने बुक खर दी उसका पूर्न अध्यान किया फिर इसका इंप्लिमेंट करना शुरू कर दिय इन्होंने डिगरी को कभी मौत नहीं दिया फिजिक्स और कम्प्यूटर प्रोग्रामिंग से इन्हें बहुत लगाओ रहा एलोन मस्क सुरू से ही एक्स्ट्रा ओडिनरी क्वालिटी के धनी थे प्रिक्टोरिया बुएस हाई अस्कूल से इन्होंने अपने प्रारंबिक सी करो गया जहां से इन्होंने 1992 में फिजिक्स में बैचलर अफ साइंस की डिगरी ली 1995 में एलोन पीएचीडी करने के लिए के लोग खोड़निया सीफ्ट हो गया लेकिन आप पर रिसर्च शुरू करने के मात्र दू दिन की अंदर ही इन्होंने पढ़ाई छोड़ दी 1905 में एलोन मस्क ने अपने भाई के साथ मिलकर जीप्टू नाम की एक संफ्ट्वियर कमपनी शुरू की जिसे आगे चलकर कॉम्पेक्ट ने 307 मिलियन देकर इसे खरीद लिया इसके बिकने के बाद अपने साथ परसेंट सेयर से एलोन को कुल 22 मिलियन मिले 1999 में इन पैसो में से 10 मिलियन का इंवेस्ट्मेंट करते हुए इनन एक्स डॉट कम की अस्थापना की या एक फाइनेंसल सर्विस देने माली कमपनी थी फिर एक सलबाद या कमपनी कंपनी नाम की एक कंपनी के साथ जूड़ गई इस कंपनी कंपनी के एक मनी ट्रांसफर सर विस था जिसे अब हम पेपल के नाम से जानते हैं तब से लेकर अब तक पेपल मनी ट्रांसफर का एक लोग फ्रिये माध्या में 2002 में इवे ने एक अविश्वस निये रखम 1.5 मिलियन डेकर खरीद लिया इस टील के बाद एलॉन मॉस्ट को 165 मिलियन डॉलर मिले एलॉन प स्पेस एक्स रखा कॉम्पनी आजकल स्पेस वीईकल बनाने का कारे कर रही है एलॉन के अनुसार वह 2030 तक इंसानों को मॉंगल गरह पर बसाने की योजना पर काम कर रहे हैं 2003 मेलॉन मस्क ने दो लोगों के साथ मिल को टेसला इंक नाम की एक कॉम्पनी की अस्थापना की 2008 क खासियत इसके लाजबाब इलेक्ट्रोनिक का रहे हैं 2006 मेलॉन ने अपने चचेरे भाई की कमपनी सोलर सीटी में फैनेंसल केपिटल मुहया करवाई 2013 से सोलर सीटी उनाइटेड डेस्टेट में सोलर पावर सिस्टम मुहया करवा रही है यहीं उनाइटेड डेस्टेट की दूसरी सबसे बड़ी कमपनी बन गई आगे चल कर 2016 में टेसला ने सोलर सीटी को अपने अंतरगत ले लिया आज के समय में सोलर सीटी पूर रूप से टेसला के अंतरगत कारे कर रही है दिसंबर 2015 में एलन ने एक आटिफिसियल इंटेलिजेंस रिशर्च कमपनी की शुरु के को फाउंडर बने यह कमपनी आटिफिसियल इंटेलिजेंस और मानो ब्रेन को जोड़ने की कारिया में लगी हुई है एलन बहुत अरह के अलब-अलब कारियों में लगे हुए हैं इस बात से इन्होंने साबित कर दिया है कि इनके जैसा सोच रखने वाले ब्याती कुछ बढ़ा कर पाता है वैसे तो यह आज की एक जानी मानी होस्ती हैं दुनिया भर में अपना नाम कमा चुके हैं लेकिन इनका मानना है कि दुनिया में अभी भी बहुत सारी इसी चीज़ें हैं जिने और भी बेहतर करके मानो ही तो में कारे किया जा सकता है दुनिया के सबसे अमीर आदमी का तरजया पाने वाले एलोन मस्क फेसे से इंजिनियर दिगर्ज व्यापारी और निवेसक हैं भवी से क्योर नजर रखकर वरतमान में विश्कार करने वाले एलोन मस्क की कारेयों की फेरिश्ट बहुत लंबी है संपत्ति के लिए आज से आज दुनिया के नमबर एक वैदान पर कदम रखने वाले एलोन मस्क इन्हों ने अपने मेहनत के दम पर इस मुकाम को हासिल किया है इन्होंने अमेजन के CEO जेव बिजोस को बच्छान पर नमबर वन का तांगा हासिल किया एलोन मस्क की नेटवर्ट जेव बिजोस से 1.5 औरफ डॉलर जादा है एलोन दुनिया में सबसे तेजी से कमाई करने वाले ब्यक्ति हैं कमाई की बात की जाए तो एलोन एक सेकेंड में 30,000,000 रूपे कमाते हैं एक मीनट की कमाई 2,11,000,000 है एलोन सबसे धनी ब्यक्ति बने इस मुकाम तक पहुचने के लिए इनों ने कड़ी मेहनत की दुनिया बदलने की बात के बहुत से लोग करते हैं बस कुछ कीने चुने लोग ही ऐसा करके दिखा पाते हैं वही एलोन मॉस्क दुनिया के इनीक महाल लोगों में से एक हैं चाहें बात मॉंगल गरह पर इनसानों की बस्ती बसाने की हो या प्रिथवी से गलोबल वार्मिंग खतम परने की हो एलोन की सोच हमेशा से ही दूसरे लोगों से अलग रही है आज की बात करें तो या दुनिया के सबसे अमीद इनसान होने के साथ ही दुनिया के सबसे कामयाब लोगों में सुमार किये जाते हैं ऐसे में आपके मन में या सवाल उठता होगा आखिर एलोन और फिल्ड में इतने कामयाब कैसे हो जाते हैं असल में इनका खुद का एक सक्सेस मंतर है जो इन्हें दुनिया का सबसे अमीर इंसान बनाती है एलोन आज इसलिए कामयाद है क्योंकि इनके सोचने का तरीका दुनिया के दूसरे लोगों से बिल्कुल अलग है इनकी खासियत है कि यह किसी भी काम कोई इंपोसिबल नहीं मांगते हैं इनका काना है कि आखिर कोई कामी इंपोसिबल कैसे हो सकता है वह अब प्रोब्लेम को तोड़ते हुए उस पॉइंट तक पहुंच जाते हैं यह कोई रोकेट साइंटिस्ट नहीं है नाहीं इनके पास स्यल एस्पेस की कोई डिगरी है लेकिन फिर भी इनोंने स्पेस एक्स जैसी बड़ी कमपनी को खड़ा कर दिया इसके अलावा इनके पास ओटो इंजिनियरिंग कोई भी डिपलोमा नहीं था लेकिन फिर भी इनोंने टेसला को ओटो मोबिल की दुनिया में सबसे बड़ा बनाया यह ऐसा इसलिए कर पहें क्योंकि इनके सोचने का तरीका दुनिया के अने लोगों से बिल्कुल अलग है इलावन के हिसाब से हम इनसान दो तरीकों से सोचते हैं पहलत तरीका हुआ होता है जिसको दुनिया के ज्यादत और इंसान अपनाते हैं इसको इन एलोजी के नाम से जाना जाता है दूसरा तरीका फर्ष्ट प्रिंसिपल का लाता है जिसको दुनिया के बहुत कम लोगी अपना पाते हैं जैसा कि अब आप समझ गए होंगे एलोन उनी चुनिंदा लोगों में से एक हैं एलोन मस्क के कैसे ब्यक्ति हैं जो प्रितिवी के लिए जीना चाहते हैं मनावता के लिए जीना चाहते हैं इन्होंने अपना हर काम प्रक्रेटिक और लोगों की भलाई के लिए ही किया, इन्होंने सोलर सीटी बनाई जो सस्टेनेबल एनर्जी क्रियेशन पर काम करती है, इन्होंने टेसला मोटर बनाई जो सस्टेनेबल एनर्जी कंजप्शन पर काम करती है, ठाकि एनर्जी के ड्राइविंग टेक्नोलोजी पर भी काम कर रही है Elov-moss 베िश हमयर वर ट्रस्पोर्ट शिश्टम के यन्टरलक कि वाधा रड़न की वजह से हाईपर लूक केपसूल एक वेक वेक्ष्ट में ट्रेवल करेगा जानाव के वराबर एयर रिक्सन मौजूद होगा, कोई भी खास फ्रेक्षन मौजूदना रहने की वजह से हाईपर लूक केपसूल में, मौजूद इअ थी 900-25,000 किलोमेटř म्य गंटे की रातार से एक जबा से दूसरे जबा जाएंगे या कई जे टेयर लाइन के स्पीड से भी कहीं जादा है यानि कि इससे हम दिली से मुंगई के 20 घंटे के लंबे सफर को लगबग 2 घंटों में फूरा कर लेंगे इनकी लाग दूसरे भूले ट्रेनों की अपेक्चा क काफी कम होगी इसके साथ ही इसकी टिकोट कोष्ट भी काफी कम रखा जाएगा इस पेस एकस एक स्पेस कमपनी है जिसकी सुरुआ सं 2002 में एलोन मस्क के द्वरा की गई थी इस कमपनी को सुरू करने के पीछे एलोन कमुख के उदे से री यूजिवर रोकेट का इस्तिमाल क करना है जिससे स्पेस ट्रांस्पोटेशन की कोष्ट को कम करना है इसके साथ ही भवी से में मौंगल परमाना बस्तिया बसाना है अभी तकिया कमपनी अपने उद्द से में काफी अतक कम्याब हुई है जो की दुनिया की सबसे बड़ी स्पेस कमपनी बनकर उबरी है इस्प स्पेस ट्रेवल के खर्च को कापी कम किया जा सकेगा जो कि भविस्ते में स्पेस टूरीजम के नए रास्ते खोल सका है एलोन मस्क एक फ्यूजिरिस्ट वा पेरियर फ्रीद थिंकर ब्यक्ति हैं या अंतरिक्ष में रॉकेट भेजने वाली एक कमपनी स्पेस एक्स के मालिक हैं इनकी और एक कमपनी दुनिया की सबसे संदार इलेक्रोनिक कार बनाने वाली टेसला है इनके बड़े बड़े सहरोगे नीचे 3D टनर बनाने वाली कमपनी भी है या इनसानों के दिमाग को मसीन से जोड़ने वाली टेक्नलोजी भी बना रहे हैं या सदी के सबसे करांतिकारी ब्यक्ति हैं इनका सोचने और काम करने का तरीका सबसे बिलकुल अलद है इनका मानना है कि प्रोब्लेम वास्टों में एक प्रोब्लेम नहीं है बलकि सल्यूशन डूनना सबसे बड़ा प्रोब्लेम है कोई कहे कि या नहीं हो सका तो वह इने बरदास नहीं एलोन मस्क की गिनती दुनिया के सबसे अमीर आदमियों में होती है इनके वजे बेजोस के बीच नमबर वन बनने की लड़ाई चलती रहती है इसे ऐसे समझते हैं कि अगर एक आमादे में हर महीने 3.5 लाग कमाता है तो इसे एलोन मस्क बनने में करीब 3 मिलियन साल लग जाएंगे एलोन हर दिन 3700 करोन, हर घंटे करीब 155 करोन और हर मीनट करीब 3 करोन रुपे कमाते हैं इसी तरह से एलोन मस्क की नेटवर 276 बिलियन डॉलर है अब ट्विटर पुरी तरह से एलोन मस्क का हो गया है ट्विटर पर दुनिया भर्क में 21.7 करोन एक्टी विजन है एलोन ने टेकनलोजी की दुनिया में सबसे बड़ा डिल को अंजाम दिया है एलोन ने ट्विटर को 44 बिलियन डॉलर में खरीद लिया ट्विटर ने 27 अप्रेल 2022 को रात 12 बच कर 24 मिनट पर एक रिलीज जारी की जिससे इस डिल की जानकारी दी एलोन के पास ट्विटर की पहले ही 9.2% ही से दारी थी लेकिन अब वो ट्विटर के अक्यले मालिक बन चुके हैं इस डिल के बाद एलोन मॉस की ट्विटर में 100% ही से दारी हो गई है मुझे आसा है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा और आपने इससे कुछ नया सीखा होगा यादि आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक बटन दबाएं और इससे अपने दोस्तों के साथ सेयर करें और इस तरह की और भी संदार वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जाएं